हाय एवरीवन, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बाथशेबा इवरडीन के कैरेक्टर को कवर करेंगे। आप सभी इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, साथ ही साथ वीडियो को गौर से ज़रूर सुनिएगा। दोस्तों Far From the Madding Crowd एक बहुत ही शानदार नॉवेल है और इस नॉवेल के अंदर ढेरों कैरेक्टर है, लेकिन जो मेन लीडिंग फीमेल कैरेक्टर है वो है बाथशेबा इवरडीन। बाथशेबा इस नॉवेल की हीरोइन भी है और अगर हीरो की बात करी जाए तो हीरो गैब्रियल ओक है। दोस्तों इस नॉवेल में आप पढ़े होंगे कि बाथशेबा नाम की एक लड़की होती है जो कि अपने आंट के साथ रह रही होती है और इनके आंट के घर के निकट ही गैब्रियल ओक का भी घर होता है। गैब्रियल ओक बाथशेबा को बहुत प्यार कर रहे होते हैं मन ही मन, लेकिन बाथशेबा किसी से प्यार नहीं करते, वो बिल्कुल स्वतंत्र रहने वाली लड़की होती है। एक दिन क्या होता है, गैब्रियल ओक के घर में आग लग जाता है और बाथशेबा इस आग के लपेटों से गैब्रियल ओक को भी और इनके फार्म को भी बचाती है। गैब्रियल ओक इनसे इम्प्रेस हो जाते हैं और शादी का प्रस्ताव इनके आंट के पास रखता है। जब बाथशेबा को ये पता चलती है कि हमारे आंट के पास आया था शादी का प्रस्ताव लेके, तो फिर दौड़ी दौड़ी गैब्रियल ओक के पास जाती है और इन्हें कहती है कि देखो, मैं किसी से शादी नहीं करना चाहता, मैं बिल्कुल स्वतंत्र रहना चाहती हूँ। मुझे शादी करना होता तो मैं कब का न की होती, मेरे पीछे ढेरों लड़के पड़े हैं, अगर मुझे शादी करना होता फिर मुझ मैं तुझसे ही क्यों करूँ, ढेरों है, तुमसे अच्छे भी हैं, मैं उन्हीं से कर लेती। तो ये कह के वहाँ से चली आती है। गैब्रियल ओक निराश हो जाता है क्योंकि इनके प्रपोजल को ठुकरा देते हैं ये। अब क्या होता है, कुछ दिन के बाद बाथशेबा के एक अंकल होते हैं जो कि विदरउरी में रह रहे होते हैं और इनके पास बहुत बड़े जायदाद होते हैं, फार्म भी होते हैं। तो उनका देहांत हो जाता है तो बाथशेबा अपने आंट के यहाँ से चली जाती है विदरउरी अपने अंकल के पास, और अंकल के मृत्यु के बाद जितने भी जायदाद प्रॉपर्टीज़ होते हैं इन सभी का जो मालिक हो जाती है ये बाथशेबा हो जाती है। अब बाथशेबा शासन करने लगती है, फार्म होता है, ढेरों जानवर होते हैं, बहुत बड़े जमींदार ये अब हो जाते हैं। कुछ दिन के बाद क्या होते हैं, गैब्रियल ओक के जो एक कुत्ते होते हैं वो इनके सभी भेड़ों को घायल कर देते हैं। बहुत निराश होता है गैब्रियल ओक और फिर वो ठानता है कि नहीं, मैं अब इसमें नहीं रहूँगा, मैं ये भेड़िया तेड़िया नहीं पालूँगा, मैं कहीं पे जा रहा हूँ, ड्यूटी करूँगा, वहीं पे रहूँगा, खाऊँगा और आराम करूँगा। ये सोच के वो यहाँ से निकलता है और विदरउरी की ओर चला जाता है। विदरउरी जब जा रहा होता है तो रास्ते में देखता है कि एक फार्म है और उस फार्म में आग लगी हुई है। फार्म तो आग के लपेटों में है ही, साथ ही साथ वहाँ पे ढेरों जानवर है, उनका जान भी जोखिम में है। तो फिर ये अपना जान जोखिम में डालकर फार्म को भी और जानवर को भी बचाते हैं। अब इनसे इस फार्म के जो मालकिन होते हैं इम्प्रेस हो जाते हैं और ये मालकिन कोई और नहीं, बाथशेबा होती है। मैं आपको बताया कि इनके अंकल विदरबुरी में रह रहे होते हैं जो कि बहुत बड़े ज़मींदार होते हैं, लेकिन इनके देहांत के बाद हर एक चीज़ बाथशेबा का हो जाता है। तो बाथशेबा इनसे इम्प्रेस हो जाता है, लेकिन गैब्रियल उसे पहचान नहीं पाता। क्यों? क्योंकि बाथशेबा नकाब डाली होती है। तो गैब्रियल वो कहता है, बाथशेबा बोलती है कि अरे तुमने अपना जान जोखिम में डाल के इसे बचाया, बताओ तुम्हें क्या चाहिए। तो कहता है कि मुझे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, मुझे एक नौकरी चाहिए, नौकरी करके मैं खुद अपना पेट पाल लूँगा। फिर गैब्रियल ओक को बाथशेबा रख लेती है। वैसे भी गैब्रियल ओक शेफर्ड होता है, स्पेशलिस्ट होता है जानवर के पीछे, तो गैब्रियल ओक को वो रख लेता है। कुछ दिन के बाद क्या होता है, बाथशेबा एक चीज़ एब्जॉर्ब करती है कि यहाँ पे जितने बंदे हैं सभी हमारे पीछे पड़े हुए हैं, सभी पागल है, लेकिन विलियम वोल्डवुड नाम का एक बैचलर है जो कि मेरे तरफ घूर के भी नहीं देख रहा है। तो ये ठानती है कि चलो मैं अब इनके साथ एक जोक करती हूँ, देखती हूँ कि ये पिघलता है कि नहीं। तो एक दिन बाथशेबा क्या करती है, एक लेटर लिखती है और वो लेटर नहीं एकमात्र स्टेटमेंट होता है, और वो स्टेटमेंट होता है मैरी मी, और क्वेश्चन मार्क आगे लगा देती है, यानी पूछ रही कि मुझसे शादी करोगे। और ये लेटर गैब्रि-, अ, विलियम वोल्डवुड के आगे गिरा देती है। जब विलियम वोल्डवुड उसे उठाता है तो इम्प्रेस हो जाता है, अरे ये तो मुझसे शादी करने को कहती है, और इसे सीरियस ले लेता है विलियम वोल्डवुड। बाथशेबा तो मजाक मजाक में ये किया था, लेकिन विलियम वोल्डवुड सीरियस ले लेता है और वो चला जाता है बाथशेबा के पास। कब शादी करोगी बताओ, कहाँ पे पार्टी रखे।
Bathsheba अब टेंशन में पड़ जाती है कि अरे मैंने तो इनके साथ मजाक किया था, लेकिन ये तो सीरियस ले लिया। तो इनसे नाराज़ होता है, बातसेवा से नाराज़ हो जाता है गैब्रियलो कि देखो तुम किसी के इमोशन के साथ मत खिलवाड़ करो, जब तुम्हें शादी नहीं करना था तो फिर लेटर काहे दिया उनको। फिर बातसेवा भी इन पे गुस्सा आ जाती है कि तुम एक नौकर हो, नौकर की तरह रहो, तुम हुक्म चलाने वाले कौन होते हो, हमें सलाह देने वाले कौन होते हो। और बातसेवा गैब्रियल ओ को गुस्से में फार्म से भी निकाल देती है। लेकिन क्या होता है, बातसेवा जब निकाल देती है गैब्रियल ओक को तो उनके फार्म के जानवर मरने लगते हैं गैब्रियल ओक के बिना। तो फिर वो गैब्रियल ओक को वापस बुला लेते हैं और जैसे ही गैब्रियल ओक वापस आते हैं सभी जानवर फिर से सही हो जाते हैं। फिर एक बार क्या होता है, सर्जन ट्रॉय नाम का एक आर्म फोर्स के जवान आता है विदरबुरी में, बातसेवा के घर के निकट। और सर्जन ट्रॉय दो चीज़ में स्पेशलिस्ट होते हैं, एक घुड़सवारी और दूसरा तलवारबाजी। और इन दोनों चीज़ों के कारण ही बातसेवा इनसे इम्प्रेस हो जाती है और इनसे शादी करने की बात करती है। फाइनली दोनों शादी भी कर लेते हैं। लेकिन आपको बता दूं, बातसेवा से शादी करने से पहले सर्जन ट्रॉय फैनी रोबिन को बेइंतहा प्यार किया करते थे और ये दोनों शादी के लिए एक जगह चुनने थे और उस जगह पे दोनों को पहुंचना था। लेकिन किसी वजह से फैनी रोबिन उस जगह पे पहुंच नहीं पाती है, मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण वो राह भटक जाती है, तो उस कारण बस शादी नहीं हो पाता है। लेकिन फैनी रोबिन प्रेग्नेंट होती है और सर्जन ट्रॉय का ही वो बच्चा होता है। कुछ दिन के बाद सर्जन ट्रॉय फैनी को देखता है कि अरे ये तो प्रेग्नेंट अवस्था में है और क्रिटिकल सिचुएशन में है, तबीयत इनका बहुत ख़राब है। फिर वो टेक केयर इनका करने लगता है। लेकिन कुछ दिन के बाद फैनी रोबिन मर जाती है। सदमे में आ जाता है सर्जन ट्रॉय। अब अंतिम संस्कार के लिए ये जाता है समुद्र के पास, समुद्र के निकट। और अंतिम संस्कार करने के बाद बहुत दुख होता है कि अरे मैंने इनके साथ बहुत धोखा किया, बहुत बड़ा धोखा किया, मैं भी नहीं जीवित रहूँगा, मैं भी समुद्र में ही कूद के मर जाता हूँ। तो समुद्र में कूद जाता है, लेकिन नाविक उनके जान को बचाता है। फाइनली सर्जन ट्रॉय बच जाते हैं। लेकिन ये न्यूज बातसेवा के पास जाती है तो बातसेवा बहुत दुख होती है कि मुझसे शादी किया लेकिन ये किसी और से एक्चुअल में प्यार कर रहे थे।
और इसे बाथशेबा को तो ये जानकारी जाती है कि सर्जन ट्रॉय इसी गम में कूद गया पानी में, समुद्र में, और वो लहरों में डूब गए, मर गए। सात साल हो गया, सर्जन ट्रॉय वापस नहीं आया। अब बाथशेबा विधवा हो गई थी। फिर विलियम वोल्डवुड इनके पास जाता है कि सात साल हो गया, अभी तक वो नहीं आया, तुम जो वादा की हो पूरा करोगे भी या नहीं। फिर बाथशेबा सोचती है कि सात साल हो गया, नहीं आएगा, अब मैं इसके इमोशन के साथ नहीं खेलूंगी, चलो मैं इनसे शादी कर लेती हूँ। तो बाथशेबा हाँ कह देती है, एक, एक डेट फिक्स होती है और विलियम वोल्डवुड एक ग्रांड पार्टी देता है, बहुत बड़े पार्टी देता है और वहाँ पे वो शादी का एक्टिविटी करवाते हैं। जब शादी का एक्टिविटी हो ही रहा होता है कि सर्जन ट्रॉय को वहाँ पे एंट्री होती है, सब शौक में पड़ जाते हैं। बाथशेबा, अरे मैं तो सोच रही थी सर्जन ट्रॉय मर गया, लेकिन ये तो जीवित है। और सबसे ज़्यादा अगर कोई टेंशन में थे तो ये थे विलियम वोल्डवुड। क्यों? क्योंकि बार बार सर्जन ट्रॉय ही इसके काम को बिगाड़ने के लिए आ जाते थे। इन दोनों का शादी शुरू में ही होने वाला था, लेकिन सर्जन ट्रॉय आकर के ही शादी को रुकवा दिया, खुद शादी कर लिया। तो विलियम वोल्डवुड बहुत गुस्सा में आ जाते हैं और शूट कर देते हैं सर्जन ट्रॉय को। सर्जन ट्रॉय वहीं पे मर जाते हैं। सर्जन ट्रॉय तो मारा गया, लेकिन विलियम वोल्डवुड को गोली मारने के कारण फांसी हो गई। फिर बाद में उम्र कैद में वो बदल जाती है। अब बाथशेबा बहुत निराश हो जाती है कि अरे हमें तो सभी ने धोखा ही दिया, मैंने सर्जन ट्रॉय से शादी किया, हमें पता नहीं था कि ये पहले से भी किसी से प्यार कर रहे हैं। विलियम वोल्डवुड से शादी किया, लेकिन ये तो अपने स्वार्थ के कारण किसी को भी मार सकते हैं। तो बहुत निराश होती है। और सबसे ज़्यादा निराश कोई होता है तो वो होता है गैब्रियल ओक कि अरे पहले तो इन्होंने इनके इमोशन के साथ खेला, फिर इनसे शादी कर लिया, मैंने जब प्रपोजल दिया था तो इसको भी ठुकरा दी। तो वो सोचता है कि मैं यहाँ पे नहीं रहूँगा, मैं जा रहा हूँ यहाँ से। जा ही रहा होता है तो बाथशेबा उनके पैरों में गिर जाती है, रोने लगती है कि देखो एकमात्र तुम ही व्यक्ति हो, तुम ही हो जो हमारे फीलिंग को समझ रहे हो, सभी ने मुझे ठगा ही, लेकिन हमारे लिए कोई अगर अच्छे व्यक्ति है तो तुम हो। और कुछ एक्टिविटी वहाँ पे होती है और लास्ट में ये दोनों शादी कर लेते हैं। तो यही कैरेक्टर है बाथशेबा का। मैंने अब अभी आपको स्टोरी नहीं समझाया, जहाँ जहाँ पे बाथशेबा का कैरेक्टर आया वो पोर्शन बस मैं आपको समझाया और यही है कैरेक्टर। बाद बाकी नोट्स मैं आपको शेयर कर चुका हूँ, उस नोट्स से कंटेंट को प्रिपेयर कर लीजिएगा। Thank you so much.